हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये मेरे पास एक पीसीबी आई है रिलायंस की, रिकनेक्ट जो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है रिकनेक्ट। ये इस कंपनी की पीसीबी और इसके अंदर जो है ई फोर और ई फाइव का एरर कोड है। तो दोस्तों जब हमारा ऐसा कोई एरर कोड आता है तो हम उसे कैसे निकालते हैं, हमें चलो कंपनी भी याद नहीं होगी तो कैसे निकालते हैं, क्योंकि अगर आप कंपनी याद होती है तो अगर एरर कोड मिल जाता है तो आप आराम से जो फॉल्ट है उसी पे काम कर सकते हो, लेकिन वो भी आपको पता नहीं होगा तो कोई बात नहीं, उसकी सिरदर्दी आपको नहीं लेनी है, हम आपको फिर भी बता देंगे आप कैसे निकालना है कोड, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब देखें यहाँ पे कंप्रेसर रखा हुआ है और यहाँ पे हमें मोटर का रखा हुआ है, ये आउटडोर की पीसीबी और ये इंडोर की पीसीबी और यहाँ पे इसकी डिस्प्ले। तो सबसे पहले अगर आप कोई से भी इन्वर्टर एसी को अगर आप रिपेयर करते हो तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा इन्वर्टर की जो आपकी इंडोर की पीसीबी है उसमें फॉल्ट है या आउटडोर की पीसीबी है उसमें फॉल्ट है। तो उसके लिए दोस्तों आप अगर नए टेक्नीशियन हैं तो पीसीबी दोनों ही अपने पास होनी चाहिए। अगर आप पुराने टेक्नीशियन हैं तो आपको इंडोर इंडोर पीसीबी से आप पता लगा सकते हैं कि आउटडोर में फॉल्ट है इंडोर में फॉल्ट है। अगर मैं आपसे एक बात करी जाए तो ये जो एरर होते हैं ना सबसे ज़्यादा, तो ये इन्वर्टर एसी में आउटडोर यूनिट से बहुत ज़्यादा एरर बनते हैं, जो इंडोर से होते हैं वो कुछ ही परसेंटेज है जो इंडोर से एरर बनते हैं। तो चलिए दोस्तों करते हैं इसको शुरू। तो सबसे पहले दोस्तों हमें इसे कनेक्ट करना है। कनेक्ट कैसे, यहाँ से देख सकते हो यहाँ पे लाइव, न्यूट्रल, अर्थ और ये कम्युनिकेशन के वायर हैं, ठीक है। तो वही सेम वायर हमें दोस्तों अपने आउटडोर यूनिट्स में कनेक्ट करने होंगे। तो आउटडोर यूनिट में कनेक्ट करने के लिए क्या कनेक्शन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी दिया हुआ है, देख सकते हैं लाइव, न्यूट्रल और एस यानी कम्युनिकेशन। तो ये तीनों वायर हमें इन तीनों वायर से जोड़ने होंगे। अर्थ को आप छोड़ सकते हो क्योंकि काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे कंप्रेसर जोड़ना होगा, ठीक है। बिना कंप्रेसर के भी हालांकि हम टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन कंप्रेसर से ये है कि आपको जांच हो जाएगा कि पीसीबी में दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद में इंडोर पीसीबी है, ये इंडोर पीसीबी में आपको क्या लगाना होगा, आपको एक तो सेंसर होने चाहिए दोनों, ये देख सकते हो यहाँ पे एक रूम सेंसर है और दोस्तों एक है हमारा कोयल सेंसर, दोनों यहाँ पे हमने इकट्ठे कर रखे हैं। और फिर आपको दोस्तों इसमें मोटर लगानी होगी, इंडोर की जो मोटर होती है, तो इसमें है नॉन इन्वर्टर मोटर, मतलब डी ए सी मोटर जो है, यहाँ पे तीन कनेक्टर देख सकते हो। अगर ये हमारी डी सी मोटर होती तो यहाँ पे पाँच पिन होती, तो हमारे यहाँ पे ए सी मोटर है नॉर्मल, और यहाँ फीडबैक हमें यहाँ पे देनी है। तो फीडबैक के कनेक्शन कैसे करने हैं चलिए अभी आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों जो पीसीबी हमने थोड़ी सी ऊपर कर ली है, ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं तीन कनेक्टर मिलेंगे आपको कुछ इस तरह के, ये पिन ये, ठीक है। अभी हम चला के दिखाएंगे दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए तीन कनेक्टर हैं, तीन कनेक्टर में आप देख सकते हो, ये आपको ध्यान देना है कि कहाँ पे कौन से ये तीन तार हैं। तो इसमें क्या होता है, कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कुछ इस तरह से होता है। जैसे आप हमारे पास ये यहाँ पे मोटर है, ये एसी मोटर है जो एसी में लगती है। तो एसी मोटर में क्या होता है, तीन तार हमारे ऊपर की तरफ होते हैं, तीन तार हमारे नीचे की तरफ होते हैं फीडबैक के लिए। तो जो ऊपर ये तीन तार होते हैं यहाँ पे दोस्तों क्या होता है, रनिंग कॉमन स्टार्टिंग कुछ इस तरह से वायर होते हैं। तो कॉमन वायर इसमें कौन सा होता है, जो हमारा दोस्तों यहाँ से हमारे ये जो टेम्परेचर सेंसर होता है, ये जिसे कहते हैं थर्मोस्टेट, अस्सी डिग्री या सौ डिग्री पे जो कट मारता है इसे बोलते हैं कॉमन। और फिर यहाँ पे जो ब्लू होता है वो रनिंग होता है, ये रेड वाला स्टार्टिंग होता है। तो हमारा यहाँ पे कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कैसे पहचानना है, ध्यान देना। देखिए भाई जहाँ पे हमारा कैपेसिटर लगा होता है वहाँ तो कॉमन का कोई मतलब ही नहीं है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ कैपेसिटर का चिन्ह है आया, देख सकते हो, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, कुछ सीखना है तो समय देना पड़ेगा आपको। तो ये देखिए यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है वन पॉइंट फाइव म्यू एफ का, देख सकते हो वन पॉइंट फाइव म्यू एफ का ये कैपेसिटर लगा हुआ है। अब जहाँ पे कैपेसिटर लगता है वहाँ तो कॉमन का कोई मतलब नहीं। तो देखिए यहाँ, यहाँ से एक लैग बिल्कुल खाली गई हुई है, ये गई है। तो ये तो दोस्तों पता लग गया आपको स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। जो कैपेसिटर बिल्कुल डायरेक्ट लगता है और बाकी उसके साथ कुछ नहीं लगता, स्टार्टिंग पॉइंट होता है। और जो हमारा दोस्तों कैपेसिटर विद लाइन, देखिए यहाँ पे कैपेसिटर की दूसरी लैग है, ये यहाँ पे आके यहाँ पे आ गई और साथ में इसकी विद इसके साथ लाइन भी आ रही है, तो वो क्या होता है हमारा रनिंग। और ये देख सकते हो ये वाला पॉइंट हमारा सीधा आईसी से जा रहा है, यानी कि जहाँ से वोल्टेज आएगी डायरेक्ट, तो ये कॉमन पॉइंट होगा। तो क्या हुआ, कॉमन रनिंग स्टार्टिंग। तो हमारे इस तरह से यहाँ पे तीनों वायर हमें कनेक्ट करने पड़ेंगे। तो चलिए दोस्तों तीनों वायर को हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं अभी। तो अभी देखिए दोस्तों हमें तीनों वायर को यहाँ पे कनेक्ट करना होगा, फिर करेंगे इसकी फीडबैक कनेक्ट, क्योंकि फीडबैक का मतलब होता है कि मोटर कितनी चल रही है या जाम तो नहीं है या स्पीड में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही। तो फीडबैक के भी कनेक्शन कैसे करने हैं वो अभी समझ जाएंगे। तो जैसे यहाँ पे तीन तार दिए गए हैं, हमें तो पता है कलर ये ये है इसमें, लेकिन यहाँ पे जो है ना इसका एस्टिमेटिक डायग्राम यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ भी होता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो ब्लू और येलो के में हमें तो ब्लू और येलो में तो हमें मेन लाइन देनी है, और रेड में और ब्लू में हमें देना है कैपेसिटर। तो रेड वाला और ब्लू वाले तो हमारे तो कैपेसिटर रहेंगे, वही रनिंग और स्टार्टिंग, और कॉमन हमारा ये है ही। तो सीधा सी बात है, ये कनेक्शन कर देते हैं पहले और अभी आपको यहाँ पे दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अभी इसके कनेक्शन करने होंगे। इस पर दोस्तों पॉलिश चढ़ी होती है, यहाँ पे पॉलिश चढ़ी होती है, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे थोड़ी सोल्डिंग जमानी है पहले। तो देखिए हमने सोल्डिंग जमा ली है। इसमें क्या है दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो कॉमन है यह येलो है, और ये कॉमन इसका कौन सा रहा आईसी से, तो यहाँ पे बीच वाला आईसी पे लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो है रनिंग वाला होएगा, रनिंग जिसके साथ दोस्तों आपका कैपेसिटर और हमारी मेन लाइन हो, तो यहाँ पे कैपेसिटर जुड़ा है, इधर से मेन लाइन भी है। तो रनिंग का इसमें हमारा ब्लू कलर का वायर है, तो हम ब्लू कलर का वायर को यहाँ पे जोड़ देंगे। उसके बाद में दोस्तों डायरेक्ट है स्टार्टिंग, जो कैपेसिटर से डायरेक्ट है, कहीं पे कुछ लिंक नहीं है, तो यहाँ रेड वाला जुड़ गया। तो ये तो हो गया हमारे मोटर के एसी कनेक्शन। फिर आ जाता है फीडबैक कनेक्शन, क्योंकि जब तक फीडबैक नहीं दोगे मोटर चलेगी बंद होएगी, चलेगी बंद होगी और एरर कोड आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये हम तीन तार हमारे फीडबैक के। तो इसमें फीडबैक के लिए हमने क्या बना रखा है, यहाँ पे देख सकते हो येलो वाला जो हमारा वीसीसी है जो फाइव वोल्ट आती है, और ये यहाँ पे देख सकते हो ब्राउन कलर का ये हमारा आउटपुट है या ग्राउंड है, चलो वो तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, आप आराम से देख सकते हो। ये देखिए येलो वीसीसी, ऑरेंज वाला हमारा ग्राउंड है और ग्रे वाला we out है हमारा। तो अब हमें ये पीसीबी में कैसे पता लगाना है, तो आपको पीसीबी को करना है यहाँ से ऑन। देखिए ये देखिए आपको पीसीबी को कर लेना है यहाँ से ऑन। ये हमारे यहाँ से ऑन हो गई पीसीबी। ऑन होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्प्ले में लाइन आ गई है। अभी मोटर भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, बट एरर आ जाएगा थोड़ी देर बाद। तो आपको मल्टीमीटर लेना है, मल्टीमीटर को इस तरह से रख के आपको ऑन कर लेना है। तो आपको यहाँ पे फीडबैक वाली वायरों पे क्या करना है, आपको फाइव वोल्ट चेक करनी है कहाँ पे आ रही है। तो देखिए दोस्तों फाइव वोल्ट चेक करते हैं तो दो, साढ़े दो, ढाई के आसपास आ रही है। तो यहाँ से आपको ग्राउंड पॉइंट देखना है। ग्राउंड पॉइंट की पहचान क्या होती है, वो डायरेक्ट होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे डायोड लगा हुआ है और यहाँ पे प्लस आया हुआ है, ठीक है। और यहाँ से बीच में ये वाले जो पॉइंट है ये अलग गया हुआ है और ये पॉइंट हमारा बिल्कुल जो है सबसे अटैच हो रहा है, ये देख सकते हो, ये ये देख सकते हो सभी जगह से अटैच है, मतलब इसका ग्राउंड पॉइंट इधर का है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे। तो बीच वाला अलग है और साइड साइड के अलग है। तो फाइव वोल्ट चेक करते हैं अभी। तो देखिए दोस्तों माइनस के पाँच वोल्टेज आ रही है, वहाँ दिख रहा है। तो अब देखिए यहाँ पे दोस्तों पलट लेते हैं, प्लस के फाइव वोल्ट आनी चाहिए। देखिए मोटर बंद हो गई है, अभी दोबारा चालू होगी हो क्योंकि फीडबैक नहीं है। देखिए आप देख सकते हैं फाइव पॉइंट पिछहत्तर वोल्टेज आ रही है और रेड हमने यहाँ पे लगा रखा है, देख सकते हो रेड यहाँ पे लगा हुआ है और ब्लैक ऊपर है। तो सिर्फ आपको यही चीज़ छोड़नी है और बीच वाला आपको आउटपुट के लिए होता है। तो हमारा इसमें दोस्तों रेड के लिए कौन सा था, रेड है हमारा नीचे की तरफ और ऊपर है ग्राउंड। चाहे मैं दोबारा से दिखा देता हूँ, आप अच्छे से देख लेना, क्योंकि अगर आपने ये चीज़ देख ली तो सिरदर्दी खत्म फीडबैक लगाने की। देखिए ये देखिए वहाँ पे प्लस की फाइव वोल्ट आए तो प्लस नीचे और ग्राउंड सबसे ऊपर, we out बीच में, तो ये पता लग गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब हमारा फाइव वोल्ट के लिए कौन सा है, यानी कि ये येलो, ये देख सकते हो वीसीसी। तो हम लगाएंगे वीसीसी निचले वाले पॉइंट में, ये देखिए। उसके बाद दोस्तों कौन सा पॉइंट है हमारा, ऑरेंज, यानी कि ग्राउंड है, ऑरेंज वाला पॉइंट, ऑरेंज वाला पॉइंट हमारा ग्राउंड है, तो ग्राउंड हमारा ऊपर की तरफ है। और ग्रे वाला है आउट, तो आउट के लिए इसमें कौन सी पिन दी हुई है, बीच वाली। तो हमारी सबसे फेर लग गई हमारी ये we out की पिन। तो हमारे ये तो हो गए दोस्तों फीडबैक और हमारी मेन कनेक्शन। तो चलिए दोस्तों अब दिखाता हूँ आपको चला करके। तो इस तरह से आपको दोस्तों फीडबैक के और मेन जो कनेक्शन है वे चेक कर लेने हैं। तो हमारा जो है पीसीबी वहाँ पे ऑन हो जाएगी, मोटर के कनेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि ये फीडबैक किसी का उल्टे सीधे भी मिल सकते हैं, किसी का ग्राउंड बीच में, किसी का ग्राउंड ऊपर, किसी का ग्राउंड नीचे, किसी का we out कहीं, तो ऐसे मिल सकता है। तो आप इस तरह से पता लगा सकते हैं मोटर हमारी रेडी हो जाएगी। तो देख सकते हो मोटर चल गई और मोटर जो चलती है एयर कंडीशनर के अंदर एंटी क्लॉकवाइज चलती है, यानी कि ऐसे उल्टी तरफ को, ठीक है ना, याद रखना उल्टी तरफ को। अगर ऐसे चल रही है तो वो गलत है, ऐसे चलनी चाहिए कि जब भी ब्लोवर हवा देगा, वरना दोस्तों वो हवा खींचेगा। ये देख सकते सोलह डिग्री आ रहा है। अब इसमें दोस्तों कुछ देर बाद यहाँ पे एरर कोड आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों एरर चेक करते हैं अभी इसके अंदर क्या आता है।
तो सबसे पहले हमें इसका दोस्तों कम्युनिकेशन चेक करना होगा। कम्युनिकेशन के लिए क्या करते हैं, ये जो एस वाला पॉइंट है और ये न्यूट्रल वाला पॉइंट है, तो इस पर हमें 25-26 वोल्टेज मिलती है, वो चेक करनी है सबसे पहले तो। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले वोल्टेज दिखाता हूँ। तो कम्युनिकेशन वाले पे एस पे हमने यहाँ पे रखा और न्यूट्रल पे रखा, तो देखिए देखिए 25.19 वोल्ट बिल्कुल फिक्स मिल रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, कम्युनिकेशन बिल्कुल ओके है। तो लाइव से आपको नहीं चेक करना है, न्यूट्रल से और हमारा एस से कम्युनिकेशन से। तो देख सकते हैं 25 वोल्ट बिल्कुल फिक्स है। तो अब इससे हमें क्या पता लगता है, जो हमारी इंडोर पीसीबी है वो बिल्कुल ओके है। अगर कम्युनिकेशन नहीं मिलती तो इसमें ऑप्टो कपलर लगे होते हैं तो वो आप चेंज कर सकते हो, ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा दोस्तों इसमें कम्युनिकेशन आ एरर आ सकता है, क्योंकि अब इसमें दोस्तों हमारी पीसीबी कनेक्ट नहीं है, देख सकते हो। मोटर रेगुलर चल रही है और लेकिन यहाँ पे ई फाइव का एरर आ चुका है। मोटर रेगुलर चल रही है, सिर्फ ई फाइव का एरर आ रहा है और ई फाइव का एरर इस वाले एसी में कम्युनिकेशन का है और कम्युनिकेशन का फॉल्ट ही हमारे पास कस्टमर लेके आया था। तो अब हमारा ये डाउट क्लियर हो गया कि हमारी इंडोर पीसीबी बिल्कुल क्लियर है। तो अब ऐसा कर देते हैं बिल्कुल एक तरफ। तो चलिए दोस्तों हमारा ये होगी बिल्कुल एक तरफ पीसीबी। अब इससे हमारा कोई भी मैटर नहीं है। अब आ जाते हैं आउटडोर की तरफ, क्योंकि अब हमारा सबसे पहले क्लियर हो गया कि हमारी इंडोर पीसीबी में फॉल्ट नहीं है। अब हम इधर उधर नहीं करेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है ना। तो अब आ जाते हैं आउटडोर की तरफ। आउटडोर की पीसीबी को दोस्तों इंडोर से कनेक्ट करने से पहले आपको ऐसी ही चेक कर लेनी है। वो कैसे चेक करनी है ध्यान देना। यहाँ पे लिखा हुआ है लाइव और न्यूट्रल, तो लाइव और न्यूट्रल पे आपको टेस्टिंग लीड लगानी है। तो चलिए दोस्तों मैं अभी आपको दिखाता हूँ टेस्टिंग लीड लगा करके इसमें। तो हमें यहाँ पे टेस्टिंग लीड लेनी है और टेस्टिंग लीड लेने के बाद आपको 100 वाट की सीरीज में आपको ये टेस्टिंग लीड लगानी है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये हमारा न्यूट्रल और यहाँ पे हमारा फेज, आपको कम्युनिकेशन को छोड़ देना है। और यहाँ पे लाइन में देखे, अभी बल्ब को देखना, ये देखिए दो सेकंड के लिए बल्ब जलना चाहिए, फिर वापसी में आ जाना चाहिए। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। देखिए इस पीसीबी के अंदर शॉर्टिंग है, आप देख सकते हैं ना, सिर्फ दो सेकंड के लिए जलता। अब ये वापसी में अगर थोड़ी देर बाद वापसी में डाउन हो गया तो समझ जाना पीसीबी में शॉर्टिंग है। तो ये देख सकते हो ये वापसी में हमारा बंद हो गया, तो इसका मतलब पीसी में शॉर्टिंग। आप कहोगे कि सर इसके कैपेसिटर लेट से चार्ज हुए होंगे, तो ऐसा नहीं है, इसके कैपेसिटर सिर्फ दो या तीन सेकंड में चार्ज हो जाते हैं। तो ये जो है फॉल्ट है इसके अंदर। अब फॉल्ट हमें फाइंड कैसे करना है, देखिए अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए अब इसके अंदर दोस्तों आपको एक याद रखना है, एक पीटीसी होता है और एक हमारी रिले लगी होती है। यहाँ पे देख सकते हैं ये पीटीसी है। तो आपको 15 सेकंड बाद ये देखना है पीटीसी ओवर हीट तो नहीं हो रहा है। तो इसका अभी ओवर 15 सेकंड छोड़ो, अभी इसका ओवर पीटीसी ओवर हीट हो रहा है। तो पीटीसी का गर्म होने का मतलब आप समझते हैं, अगर आउटडोर पीसीबी में पीटीसी लगा हुआ है और वो हीट हो रहा है तो इसका मतलब आगे की तरफ शॉर्टिंग है, पीटीसी पे सारा लोड आया हुआ है। पीटीसी क्या करता है, जैसे जैसे गर्म होता है इसका रेजिस्टेंस जो है बढ़ता चला जाता है, और जब रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो हमारा लोड उस पर से ख़त्म हो जाएगा।
तो ये इतना ओवर हीट हो रहा है बहुत ज़्यादा। तो फॉल्ट जो है हमारी आउटडोर पीसीबी के अंदर है, क्योंकि ये जो दो सेकंड में बंद होना चाहिए था। तो चलिए दोस्तों, हमने मेन लाइन से यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिया है और पीसीबी को भी खोल लेते हैं। तो इससे हमें ये कंफर्म हो गया कि आउटडोर पीसीबी में फॉल्ट है, सिर्फ दो या तीन सेकंड का समय रहता है कैपेसिटर को चार्ज होने का। तो चलिए दोस्तों, हम पीसीबी को यहाँ से बाहर कर लेते हैं। तो अब हमारा फॉल्ट यहाँ पे पता लग गया है कि आउटडोर पीसीबी के अंदर फॉल्ट है। और ये रिएक्टर लगा होता है, रिएक्टर क्यों होता है, इसमें पीएफसी सप्लाई होती है। अगर आपकी इन्वर्टर ऐसी मंदी लाइट पे चलता है तो ये पीएफसी सर्किट इसको बचा लेता है। तो इस रिएक्टर को हम यहाँ से अभी हटा लेंगे, फिलहाल काम करने में जो दिक्कत ना हो। तो यहाँ से अब हमारा फॉल्ट हमें पता लग गया कि है कहाँ पे। अब फॉल्ट आपको इसमें कैसे निकालना है सबसे पहले ये समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये चीज़ें दोस्तों कोई आपको पैसे लेकर भी नहीं सिखा सकता अच्छे से, जितना अच्छे से हम आपको बता सकते हैं। अब देखिए, हमने इस सर्किट को यहाँ से बाहर निकाल लेना है। आपको करना क्या है, सिंपली इस लॉक को प्रेस करना है और पीसीबी को इस तरह से निकालना है। अगर पेच नहीं हो तो, तो पेच अभी यहाँ पे लगे हुए हैं, तो हम पहले पेच भी खोल लेते हैं इसके। तो यहाँ से हम इसके पेच को खोल लेते हैं, दो पेच लगे हुए हैं इसमें। जो वोल्टास हुआ, क्रोमा हुआ, लोएड हुआ, इनमें क्या होता है, इनमें लॉक होते हैं सिंपली। तो चलिए दोस्तों, इसको यहाँ से अभी हम खोल लेते हैं। आपको बीच के पेच नहीं खोलने हैं क्योंकि वहाँ पे दोस्तों और कंपोनेंट भी लगे हुए हैं। तो यहाँ से अभी एक पेच और है इसके अंदर, तो इसको भी यहाँ से खोल लेंगे। ये होती है हमारी आउटडोर की पीसीबी। और आउटडोर की पीसीबी को रिपेयर करने में हज़ार से पंद्रह सौ रुपये चार्ज आराम से ले लेते हैं, तो ध्यान देना, इसलिए आपको सिखा रहा हूँ, सीख लेना। तो यहाँ से लॉक लगे हुए हैं, सारे लॉक खोल करके आप इसे आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। अभी यहाँ पर भी लॉक है ये, तो यहाँ से लॉक खुल गए, पीसीबी जो है इससे हमारी बाहर आ गई, जिससे कि रिपेयर करने में हमें आसानी हो। तो हमने पीसीबी को कर लिया है बाहर। अब यहाँ पे इसका मैकेनिज्म समझना, अगर आप मैकेनिज्म समझने में दिक्कत कर गए तो आप पीसीबी रिपेयर नहीं कर सकते। तो सबसे पहले यहाँ पे समझिए, देखिए ये हमारा एक रिएक्टर, इसे रिएक्टर क्यों बोलते हैं मैं आपको बता दूंगा। एक कॉयल होती है इंडक्टर की तरह। देखिए यहाँ पे सबसे पहले इसका आपको कनेक्शन समझना होंगे। जैसे यहाँ पे देखिए इसमें चार वायर आए हुए हैं, ये तो सभी को पता है, अर्थ होता है बॉडी में लग जाता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ ए सी एन, यहाँ पे देखिए करीब से देखिए ए सी एन लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पे न्यूट्रल आता है, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है ए सी एल, यहाँ पे लाइव यानी कि फेज आता है। उसके बाद एस कम्युनिकेशन, यानी कि इस सप्लाई को, मतलब इस सर्किट को जो इससे बातचीत होती है कंट्रोल कराने के लिए, तो जब तक ये वाला हमारा कनेक्शन नहीं होगा तो कम्युनिकेशन का एरर आएगा। अगर फॉल्ट इसके अंदर होगा, सर्किट नहीं चल रहा होगा तो तब भी कम्युनिकेशन आएगा। तो चलिए अब इसे हम दोस्तों रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे आपको समझना होगा क्या सीन होता है। यहाँ पे ए सी एन जो लिखा हुआ होता है, ये ए सी एन, ये हमारा यहाँ पे एक हमारा ये देख सकते हो, यहाँ चार पिन का रेक्टिफायर लगा होता है, ये देखिए।
चार पिन का रेक्टिफायर होता है। इसमें होता क्या है, जो ये आपकी बीच वाली पिनें होती हैं दो, ये यहाँ पे देख सकते हो, ये जो आपका ये, ये जा रहा है यहाँ पे, ये ये पॉइंट न्यूट्रल, यहाँ से ये डायरेक्ट होता है, ठीक है, न्यूट्रल डायरेक्ट मिला होता है। और जो इसका फेज होता है वो पीटीसी से होकर के आता है। तो पहले इसका जो लोड होता है वो पीटीसी पे होता है, पीटीसी से बाद में रिले पे आता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ रिले होती है, यहाँ पे ये रिले, ये वाली। तो रिले पे जो आपका लोड स्टार्ट होता है जब होता है जब आपकी दोस्तों सर्किट ऑन हो जाए, और पहले पीटीसी पे आता है। लेकिन जब सर्किट शॉर्ट होगा तो ऑन नहीं होगा, तो हमारा पीटीसी पे लोड रहता है। तो इसमें जो है पीटीसी इसका ओवर हीट हो रहा है। तो पीटीसी पे लोड कब आता है, जब हमारा आगे की तरफ कहीं शॉर्टिंग हो। तो चलिए दोस्तों इसकी शॉर्टिंग को ही चेक करते हैं सबसे पहले। तो अब हम इसके अंदर दोस्तों जो है ना मैन देते हैं। तो अभी ध्यान देना, हमारा जो है लाइन डायरेक्ट की डायरेक्ट यहाँ पे आनी चाहिए, इस ये जो रेक्टिफायर देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब यही चीज़ चेक करते हैं, क्योंकि पहले हर चीज़ को समझना होता है। ऐसे ही रिपेयर करके मैं दिखा दूंगा, पाँच मिनट में रिपेयर कर सकता हूँ मैं इसे, लेकिन नहीं, आपको समझाना भी है। तो यहाँ पे लाइव दिया और यहाँ से हमने न्यूट्रल दिया। और सेट को करते हैं यहाँ से ऑन। तो ये हो गया हमने ऑन। अब बल्ब थोड़ी देर में ही यहाँ पे बंद हो जाएगा, क्योंकि ये जो पीटीसी पे लोड आ जाएगा। तो अभी देखिए, अब हम देखते हैं इसे बैक साइड, जैसे बल्ब बंद होगा तो तुरंत यहाँ पे जो है ना हमारी वोल्टेज आ जानी चाहिए पूरी पूरी। तो चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमारा मल्टीमीटर है और यहाँ पे देखिए बल्ब बंद हो गया है। तो हमारा न्यूट्रल फेज़ हम चेक कर लेते हैं। तो न्यूट्रल फेज़ पहले यहीं पे चेक करते हैं, यहाँ पे। तो यहाँ पे एक है हमारा फेज़ और एक हमारा न्यूट्रल। तो देख सकते हैं 224 वोल्टेज आ रही है। अब यही सीधा रेक्टिफायर पे आनी चाहिए थी बीच वाली पिनों पे, क्योंकि ये इसके दोस्तों डीसी हमारे एसी पॉइंट होते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे हमारी छः साढ़े छः वोल्टेज मिल रही है एसी की सिर्फ, जबकि यहाँ पे 225-26 वोल्टेज आ जानी चाहिए थी। तो दोस्तों ये आ क्यों नहीं रही है, यहाँ से हमारी क्या है रिले ऑन क्यों नहीं हो रही है? रिले ऑन इसलिए नहीं हो रही क्योंकि हमारे देखिए कैपेसिटर जो लगे हुए हैं ये चार्ज ही नहीं हो पा रही। चार्ज किस वजह से नहीं हो पा रही, यहाँ पे कोई ना कोई शॉर्टिंग हो सकती है। तो ये देखिए फुल बीप साउंड आ रहा है। तो चलिए ये दोस्तों बीप साउंड क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, समझना होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं आउटपुट में एक अठहत्तर जीरो पाँच लगा हुआ है, यहाँ पे पाँच वोल्टेज ही बनती है, वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हो पाँच वोल्टेज बिल्कुल भी नहीं बननी है, ये देख सकते हो। ये देखिए कोई भी वोल्टेज हमारी नहीं बननी, वो एसी की दिखा रहा है, बननी चाहिए डीसी की। अब यहाँ पे आपको एक नोट पॉइंट ध्यान देना है, आपको टेस्ट कैसे करना है कि ये आगे शॉर्टिंग है नहीं है सीरीज बोर्ड में, तो आपको देखे ध्यान देना है। यहाँ पे एक रिले लगी होती है, आपको क्या करना है, एक पेचकस लेना है, इसको आपको डायरेक्ट करके देखना है। अगर डायरेक्ट करने पे बल्ब ग्लो होता है तो हंड्रेड वन परसेंट आपकी आगे की तरफ शॉर्टिंग है। अगर ग्लो नहीं होता तो आपका पीएफसी सर्किट और आईजीबीटी जो लगा हुआ है वो बिल्कुल सेफ है।
तो ये देख सकते हैं रिले को जैसे मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि क्या होती है, जैसे ही हमने इसमें मेन लाइन दी उसके 10-5 सेकंड बाद ही रिले क्लिक करके ऑन हो जाती है और हमारा आगे की तरफ करंट चला जाता है। तो अब रिले हमारी ऑन नहीं हो रही है और देख सकते हैं हम इसे डायरेक्ट कर रहे हैं तो देखिए दोस्तों फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, देख सकते हो फुल शॉर्टिंग है। तो इसका मतलब क्या है, आगे की तरफ सेक्शन में हमारी शॉर्टिंग है। अब शॉर्टिंग कहाँ पे है, कैसे करेंगे, देखिए यहाँ से लाइन बंद, यहाँ से हटा देते हैं। कैपेसिटर देखिए दिखाता हूँ, कोई भी वो नहीं है इसमें करंट, ये देखिए, वरना यहाँ पे इतना करंट आया था कि ये पेचकस को उड़ा देता। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे दो तीन कंपोनेंट लगे होते हैं। देखिए यहाँ पे लगा हुआ आईपीएम, और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा एक डायोड लगा हुआ है, और यहाँ पे हमारा रेक्टिफायर लगा हुआ है, और एक यहाँ पे हमारा आईजीबीटी लगा हुआ है जिसमें गेट ड्रेन सोर्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए चेक करते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे अब टेस्ट करना होगा, हमें सबसे पहले करना होगा यहाँ पे रेक्टिफायर को टेस्ट। रेक्टिफायर को टेस्ट करने की विधि क्या होती है, पहले पिन पे कोई सी प्रोब लगा लो, एक पहले पिन पे कोई सी भी एक प्रोब लगा लो और हमारी दूसरे पिन से शॉर्टिंग चेक करते हैं। देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, तीसरे पिन से चेक करते हैं, इस पर भी कोई शॉर्टिंग नहीं है, इस पर चेक करते हैं, ये देखिए शॉर्टिंग आ रही है। डीसी वाले पॉइंट इसके हमारे पहला पिन और चौथी पिन होती है। यहाँ पे पास से देखिए, यहाँ पे रेक्टिफायर है ना, यहाँ पे एक दो तीन चार ऐसे है। तो यहाँ पे रेड माइनस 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 ऐसा होता है, जैसे माइनस का पॉइंट ये है और प्लस का पॉइंट ये है, और ये होती है मेन एसी के पॉइंट। और जो डीसी के पॉइंट है यहाँ पे ये देखिए फुल शॉर्टिंग आ रही है। अब डीसी के पॉइंट में शॉर्टिंग आ रही है, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो सकता है, देख सकते हैं। देख कैपेसिटर को शॉर्टिंग दिखा रहा है, इस वाले को, इस वाले को टेस्ट करते हैं, इसको भी शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो अब हमारा यहाँ पे आईपीएम भी शॉर्ट हो सकता है, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो सकता है, और यहाँ पे एक आईजीबीटी लगा हुआ है उसको भी चेक करते हैं। आईजीबीटी में गेट ड्रेन, और दोस्तों हमारा मॉसफेट और ट्रांजिस्टर का मिश्रण होता है ना, तो हमारा एमीटर भी होता है। तो ये देखिए दोस्तों फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, ये देखिए मॉसफेट में होता है गेट ड्रेन सोर्स, ये देख सकते हो यहाँ पे गेट वाली पिन से भी फुल शॉर्ट दिखा रहा है। तो अब इसमें शॉर्ट होने के जो 90% चांसेस बनते हैं वो बनते हैं आईजीबीटी के। तो सबसे पहले क्या करना होगा, अब हमें इस पीसीबी को यहाँ से खोल लेना होगा। अब देखते हैं स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करा के देखते हैं कि हमारा रेक्टिफायर शॉर्ट है या आईजीबीटी शॉर्ट है या हमारा दोस्तों आईपीएम शॉर्ट है। तो बने रहे वीडियो को लास्ट तक दोस्तों, रिपेयर करके जाएंगे इसको, क्योंकि इसमें शॉर्टिंग है, इसलिए ही तो दोस्तों हमारी प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर। अभी आपको दिख तो इसके जो है ना सारे पेज खोल लेने होंगे। अब मैं दोस्तों एक चीज़ बताता हूँ आपको, जो हम अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं, क्योंकि हम दोस्तों एक दो साल से रिपेयर कर रहे हैं, पहले भी रिपेयर कर रहे थे, लेकिन इन्वर्टर के यहाँ पे अभी आने लगी हैं।
तो इसमें क्या होता है, इसमें जो आपके कंपोनेंट शॉर्ट होने के चांसेस जो रहते हैं, बताता हूँ किस वजह से कौन से वो आते हैं और क्यों होते हैं। देखिए इसमें आईपीएम भी लगा होता है, रेक्टिफायर भी होता है, आईजीबीटी भी होता है और एक हमारा डायोड भी होता है। तो इसमें जो हमारा 90 परसेंट चांसेस होते हैं, जो हमारा ये रेक्टिफायर होता है ये तो हमारा सेफ रहता है, और इसमें जो 90 परसेंट चांस है बिल्कुल ख़राब होने के, वो रहता है आईजीबीटी के। ये देख सकते हैं हमने यहाँ से हीट सिंक को उतार दिया है। हीट सिंक को उतारने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे आईजीबीटी में भी स्पार्क हुआ हुआ है। वैसे वैसे ऐसी हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इससे। हम थोड़ा सा इसे यहाँ से क्लीन कर लेंगे। किसी ने अच्छे से टाइट नहीं कस रखा है, तो हम जो है यहाँ पे इस कार्बन को अच्छे से साफ वाफ करके अच्छे तरीके से इसको लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ पे इसको दोस्तों है ना टेस्ट करेंगे अच्छे से, चेक करके। चेक कैसे करना है आपको बताऊंगा, अभी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। आईजीबीटी को नीचे से देख लेंगे। तो यहाँ पे आईपीएम को, आईजीबीटी को पहले अच्छे से क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद यहाँ से अभी दोस्तों सबसे पहले आपको आईजीबीटी को रिमूव करना है। यहाँ से सबसे पहले तीन लाख का आईजीबीटी देख रहे हैं आप, इसको यहाँ से आपको रिमूव कर लेना है, ध्यान देना है। बिल्कुल फ्रेश है पीसीबी, अभी ज़्यादा इसमें छेड़ाखानी किसी ने नहीं करी, ज़्यादा क्या करी नहीं है। तो यहाँ है जो है ना, पहले आपको दोस्तों इस पर सोल्डिंग करनी है, इसकी लेग पे सोल्डिंग करनी है, ध्यान देना। ये देखिए इस तरह से हमें पहले सोल्डिंग कर लेनी है ये। और ये जो इंडक्शन चूल्हे में जो आईजीबीटी डलता है ना वही है, कोई आपको घबराने की जरूरत नहीं कि इसमें बिल्कुल अलग होगा या वो होगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब देखिए दिक्कत थी तो दोस्तों इसमें कस्टमर लेके आया, आपने सोचोगे कि बस ये आपने इंडोर से आउटडोर कनेक्ट नहीं करके दिखाया, पहले तो कंप्रेसर नहीं दिखाया फिर आप चेक करा रहे हो, तो ऐसा नहीं है। इसमें दिक्कत है, शॉर्टिंग है, शॉर्टिंग निकालने के बाद दिखा देंगे आपको, फिर देख लेना आप, बिल्कुल रेगुलर चलेगा। तो ये देखिए यहाँ से हमें पूरा का पूरा पीसीबी को साफ़ कर लेना है, इसके प्रिंट जो है एकदम क्लीन कर लेंगे अच्छे से। तो ये जो आईजीबीटी होता है 25 से 30 एम्पेयर 35 एम्पेयर का लगाना चाहिए इसके अंदर। कभी आप दोस्तों वे लोकल वाले सस्ते वाले लगा दो तो वो गलती ना करें, इसमें 10 20 50 रुपये वाला आईजीबीटी नहीं चलेगा इसके अंदर, कम से कम पचास सौ रुपये वाला, सौ रुपये वाला आईजीबीटी चलता है इसके अंदर, सौ रुपये वाला आईजीबीटी आता है जो हमारा दोस्तों पच्चीस एक सौ पैंतीस एन का आता है, पच्चीस एन एक सौ पैंतीस, याद रखना, पच्चीस एन एक सौ पैंतीस नंबर का आता है, वो आईजीबीटी लगाना है इसके अंदर आपको, ठीक है।
दोबारा घूम पाएगा।
तो देखिए दोस्तों अभी हमें यहाँ पे क्लीन कर लेना है इसको, अभी एक पिन नहीं इसकी क्लीन रहने से रह गई है, अच्छे से क्लीन कर लेते हैं।
हमारा आईजीबीटी यहाँ पे निकल चुका है। अब हमें यहाँ पे शॉर्टिंग चेक कर लेनी है एक बार फिर से। दोस्तों हमारे डीसी वाले पॉइंट्स पे शॉर्टिंग आ रही थी, तो मल्टीमीटर ऑन हो चुका है। देखिए यहाँ पे अब आपको दिखाई दे रहा होगा मल्टीमीटर सही तरीके से। तो देखिए दोस्तों डीसी वाले पॉइंट पे फिर से चेक करते हैं। तो देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, आप देख सकते हैं अब कोई भी शॉर्टिंग नहीं आ रही है, ठीक है, जहाँ पे हमारी पहले शॉर्टिंग आ रही थी, ये देख सकते हैं। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपने आईजीबीटी को यहाँ पे टेस्ट कर लेना है। तो ये अब हमने आईजीबीटी लिया, ये देख सकते हो फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है। दूसरी लाइक देख लेते हैं, ये देखिए फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आईजीबीटी का नंबर यहाँ पे पचास जे आर बाईस, पचास जे आर बाईस है यहाँ पे, ये देख सकते हो। ये हमारा आईजीबीटी होता है। तो चलिए दोस्तों इसको हम रिप्लेस करते हैं, नया डालते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारे पास एक आईजीबीटी है, यहाँ पे देख सकते हो आप, ये देखिए आपको नंबर दिखाई दे रहा होगा एच बीस आर एक सौ बीस तीन, ये देख सकते हो बारह जीरो तीन। तो ये वाला आप आईजीबीटी इसमें आराम से डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया चलेगा। अब दोस्तों उससे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले आपको ये देखना है गेट से जो है ना ये लैग आपस में शॉर्टिंग तो नहीं है, क्योंकि अगर ये शॉर्टिंग होगी तो हमारी यहाँ पे एक छोटी सी आईसी होती है, मैं बता दूंगा वो। तो पहले आपको चेक कर लेनी है यहाँ पे। तो देखिए शॉर्टिंग नहीं है, मेगा ओम में रीडिंग आ रही है, आप देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ किलो ओम्स में कोई दिक्कत नहीं है, सही सेफ है। तो इसे आप आईजीबीटी को आराम से लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन उससे पहले यहाँ पे जो है ना ये देखिए इस हीट सिंक को आपको क्लियर करना है साफ एकदम अच्छे तरह से। ये देख सकते हो गंदगी कितनी ज़्यादा जमी है इस पर। ये सबसे पहले आपको इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो चलिए पहले हम क्लीन करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे हीट सिंक को बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया। अब आपको करना क्या है, देखिए ये आईजीबीटी लेना है आपको। आईजीबीटी को यहाँ पे रख करके आपको दोस्तों लगाना, मतलब सोल्डिंग नहीं करनी है। यहाँ पे आईजीबीटी को इस तरह से रखना है और इस तरह से यहाँ पे थोड़ा सा इसे फोल्ड कर लेना है इस तरह से, ठीक है। यहाँ से इसे इस तरह से मोड़ लेना है जहाँ पे सेट आए, आ गया। उसके बाद यहाँ आपको करना क्या है, इसको भी थोड़ा सा रेक्टिफायर को भी साफ़ कर लेंगे। इस पर फिर आपको दोस्तों हीट कंपाउंडर लगाना है सिर्फ इन इन पे, ठीक है ना। आपको वहाँ पे उसको नहीं भांडना है। तो यहाँ पे देखिए हीट कंपाउंडर लगा देते हैं और यहाँ से ऐसे लगाना है, ठीक है ना। बस इतना लगा लो, बहुत है।
ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे लग गया हीट कंपाउंडर। ऐसे ही हमारे आईपीएम के बीचों बीच लगा देना है थोड़ा सा, ठीक है। इतना लगाने के बाद दोस्तों इसे थोड़ा सा सही तरीके से कर देना इस तरह से, ठीक है, हो गया। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं, बस आपको सीधा ये हीट सिंक जो है ना लगा देनी है। तो हीट सिंक जो है हम इसे यहाँ लगा देंगे, इधर से आइए। तो यहाँ पे आपको हीट सिंक को कस देना है बहुत अच्छे से, जैसे हमने खोली थी। अभी यहाँ पे इसके जो है ना सारे पेच लगाने हैं और आपको जब ये टाइट कर लेना है तभी आपको इसकी सोल्डिंग करनी है, इससे पहले आपको सोल्डिंग इसकी नहीं कर लेनी है, क्योंकि अगर आपने पहले सोल्डिंग चेंज कर दी तो जब ये खींचोगे पेच तो शेप में आकर के प्रिंट फटने के चांसेस रहेंगे पूरे पूरे। तो यहाँ पे अभी इसको हम अच्छे से पहले बिठा करके तब सोल्डिंग करेंगे इसमें। और दोस्तों ये तरीके जो है ना आप याद रखो, पूरी वीडियो देखा करो, रिपेयर कर लो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ऐसी बड़ी बात नहीं है रिपेयर करने में। थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है हालांकि, लेकिन हो जाता है, इतना डिफ़िकल्ट नहीं होता है रिपेयर करना जितना आपको लगता है। तो बहुत सिंपल होता है रिपेयर करना। तो हमें इसका भी जो पेच है ना, इसका भी आईजीबीटी का पेच लगा देना है। इसमें गेट, एमीटर और कलेक्टर होता है, ठीक है ना, क्योंकि ये मॉसफेट का और आई ये मॉस are जो हमारा वो होता है ट्रांजिस्टर, उसका दोनों का मिश्रण होता है, तभी इसको हम आईजीबीटी कहते हैं। और ये बहुत हैवी होता है ट्रांजिस्टर से और मॉसफेट से, इसलिए बहुत ज़्यादा आईजीबीटी को हैवी अप्लायंस में यूज़ किया जाता है, जैसे हमारा वेल्डिंग मशीन हुई और आपके ये इंडक्शन चूल्हा हुआ और एसी हुआ, लिफ्ट हुए, ये आपने देखी होंगी लिफ्ट लगी होती हैं बैंकों, उसमें आपके जैसे देख सकते हो बड़े बड़े बिल्डिंगों में, तो वहाँ पे जो है यूज़ होती है ना वे सर्किट्स, उसमें आईजीबीटी का यूज़ होता है, क्योंकि आईजीबीटी बहुत ज़्यादा लोड लेने की क्षमता रखता है अपने अंदर। तो ये सेट बैठ चुका है और अब यहाँ है जो कटिंग कर लेंगे, यहाँ पे कट कर लेंगे इसके एक्स्ट्रा लैग को। एक्स्ट्रा लैग कट करी, उसके बाद यहाँ पे हमें सोल्डिंग मार देनी है। ये देख सकते हो हमने सोल्डिंग कर दी है यहाँ पे। अब थोड़ा सा जो है ना इसे एक बार साफ और कर लेंगे यहाँ पे।
इसे हमें थोड़ा सा एक बार साफ़ कर लेना होगा बहुत अच्छे से, क्योंकि आईजीबीटी का आसपास अगर गंदगी होगी तो ये फिर से जल्दी ख़राब होएगा। या आपकी अगर स्लो वोल्टेज होती है तब भी आईजीबीटी जल्दी ख़राब होता है। या आपका स्टेबलाइज़र ना लगा हो और आप एसी को ऐसे ही चला रहे हो डायरेक्ट बिना किसी स्टेबलाइज़र के, तो आपका एसी जल्दी ख़राब होगा और उसमें यही फॉल्ट आएगा जल्दी जल्दी, जो कि इस एसी में फॉल्ट आया। तो यहाँ पे हमने दोस्तों जो है ना आईजीबीटी को चेंज कर दिया है और अब यहाँ पे फिर से दोबारा से मेन लाइन दे करके हम इसको टेस्ट कर लेते हैं एक बार से। मेन लाइन देते हैं इसके अंदर, कैपेसिटर चार्ज होंगे अभी, जल्दी हो जाएंगे, पहले से बहुत जल्दी होगा। तो अभी हम दोस्तों कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक करेंगे कि आई है नहीं आई है। तो देखिए दोस्तों शॉर्टिंग अभी भी ऐसे ही दिखा रहा है, मतलब यहाँ से तो शॉर्टिंग ख़त्म हो चुकी है, ज़्यादा नहीं है। देखिए एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं, ये यहाँ तो शॉर्टिंग नहीं है, लेकिन अब देखो हमें आईपीएम की शॉर्टिंग चेक करनी होगी। तो आईपीएम के लिए क्या है, यहाँ पे प्लस वाला पॉइंट पे लगा के रखेंगे रेक्टिफायर के, और ये जो यहाँ पे डब्ल्यू वी यू जो है पॉइंट, इनको दोस्तों हमें चेक करना होगा, इन पे किसी पे शॉर्टिंग तो नहीं है आपस में। तो पहला चेक करते हैं, मल्टीमीटर बंद हो गया, इसे दोबारा ऑन करते हैं। तो देखिए पहला चेक करते हैं, ये देखिए फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, तीन साढ़े तीन ओम, ये दिखाने नहीं चाहिए था। We you और वी पॉइंट चेक करते हैं, वी वाला पॉइंट शॉर्ट है, यू वाला पॉइंट चेक करते हैं, यू वाला ठीक है, यानी कि इसके अंदर जो हमारे या आईजीबीटी का ही सेक्शन बना होता है, तो इसके अंदर दो आईजीबीटी सेक्शन ख़राब है और एक आईजीबीटी सेक्शन ठीक है। तो इसका जो आईपीएम है वो ख़राब है, जैसे मैंने दिखाया था वहाँ पे निशान हो रहे थे, किसी ने या तो आईपीएम ढीला छोड़ रखा था, ये दोस्तों ओवर वोल्टेज से ख़राब हुआ, तो इसका आईपीएम भी जो है वो ख़राब है। तो आईपीएम निकालने के बाद फिर कैपेसिटर पे आपको वोल्टेज दिखा दें। तो चलिए दोस्तों आईपीएम हम निकाल लेते हैं।